मैं समय हूँ मेरा जन्म स्रिष्ट के निर्मान के साथ हुआ था मैं पिछले युगों में था इस युग में हूँ और आने वाले सभी युगों में रहूँगा अनंत काल से प्रित्वी पर राज करने की लडाई चारी है लाखों वर्ष पहले संसार में भी सरक यानिकी डाइनसोर्स जैसे अद्भुत जीवों का राज था पर काल चक्र के साथ वो ना चल पाए और आखिर उनका अन्त हुआ फिर धीरे धीरे इश्वर के पुत्र मानव ने धर्थी को अपने वश में किया और शुरू हुई मुकाबले की एक ऐसी आधी जिसने सब भेताओं का उदै और अन्त देखा रोम की शान तो कभी युनान की विशाल शक्ती कभी मुगल सल्टनत बुलंदियों तक पहुँची तो कभी ब्रिटिश सामराज्य ने अपने ही सूरज को अपनी ही आखों के सामने डूपते हुई देखा और मैं इन सारी घटनाओं का साक्षी रहा क्योंकि मैं समय हुँ पर समय पक्षपात नहीं करता इन सभी सभ्यताओं राजवन्शो और सामराज्य ने जीतना तो सीख लिया लेकिन उस जीत को कायम रखने के लिए वो मेरे साथ बदले नहीं और जो समय के साथ बदलते नहीं समय उन्हें बदलतेता है और आज एक बार फिर समय बदल रहा है ये बताने से पहले की आने वाला कल कितना सुनहरा होगा मैं आप से तीन जरूरी प्रश्ण पूछना चाहता एक क्या आप इस करवट लेते युग के साथ खुद को बदलने की हिम्मत रखते हैं दो क्या आप हमेशा शिखर पर रहना चाहते हैं तीन क्या आप समय के साथ पदलने को तयार हैं अगर आपका उत्तर है हाँ तो जान लीजिए कल की सफलता और आज की जीत और आने वाली कल की काम्याबी के पीछे बस एक ही रणनीती है और वो है परिवर्तन परिवर्तन पहले सोच में फिर अमल में अगर आप मेरे साथ हैं तो यू समझे वक्त आपके साथ है फिर कल आज और कल बस आप ही होंगे सफल